Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईडीपी के बारे में। एक चीज़ पता चली है, अगर आपको इस चीज़ के बारे में पता चल गया तो आपकी काफ़ी हेल्प हो सकती है। तो इस वीडियो में मैं वो आपको बताऊंगा। उसके पहले कहना चाहूँगा, अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने के जो काफ़ी बेनिफिट है, लिसनिंग रीडिंग के आंसर एग्जाम होने के बाद जहाँ पर आकर चेक कर सकते हो, सबसे पहले आंसर आपको जहाँ पर मिलेगी। हर एक मॉड्यूल की आपको टिप्स एंड ट्रिक्स जहाँ पर दी जाएगी। आईडीपी की तरफ से कोई भी न्यू अपडेट आती है उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको जहाँ पर ही मिल जाएगी। तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि IELTS के एग्जाम काफ़ी रिपीट हो रहे हैं। लास्ट जो हमारा एग्जाम निकल के गया है 28 जैन का, मॉर्निंग स्लॉट के दो रीडिंग के पैसे हमारी पीडीएफ से, 28 जैन इवनिंग स्लॉट में दो टास्क टू आए थे और दोनों ही टास्क टू हमारे पीडीएफ से आए हैं। और मॉर्निंग स्लॉट का जो टास्क टू था वो भी हमारे पीडीएफ से रिपीट हुआ है। अभी हमारे पास टास्क टू और रीडिंग का ही पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको ये चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर link वर्क नहीं किया, आप इंस्टाग्राम यूज नहीं करते तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ईओआर के बारे में। ईओआर मतलब रिवैल्यूएशन। जब आपका डिजायर्ड बैंड स्कोर आपको नहीं आता, आप अपने एग्जाम को दोबारा से रीचेक करवा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको किस मॉड्यूल का जो ईओआर है वो फिल करना चाहिए और किसका नहीं करना चाहिए। तो जहां पर मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो राइटिंग का मॉड्यूल है इसका आप ईओआर फिल कर सकते हैं, क्योंकि इस, इसका जो सक्सेस रेट है, ट्रेंड है, काफ़ी अच्छा चल रहा है। Sixty to seventy percent chances होते हैं कि आपका जो राइटिंग का बैंड स्कोर है वो इंप्रूव हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ईओआर फिल करने से पहले एक बार अपने ट्रेनर से बात जरूर कर लेना, उनसे पूछना कि मैं ये कुछ लिख कर आया हूँ, क्या मैंने सही लिखा है, क्या मेरी आइडिया सही थे, क्या मैंने टास्क रिस्पॉन्स सही दिया। अगर उन्होंने कहा कि हाँ तुम्हारा सब कुछ सही था, तुम्हारा जो लेवल है वो भी सिक्स प्लस का था, तब आप ईओआर की तरफ जा सकते हैं। अगर हम बात करें कि आपको किस मॉड्यूल की जो ईओआर है वो फिल नहीं करनी चाहिए, लिसनिंग और रीडिंग की ईओआर तो आपको फिल करनी ही नहीं चाहिए। बट अगर हम बात करें स्पीकिंग के मॉड्यूल की, तो जहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि स्पीकिंग का जो सक्सेस रेट है वो भी कोई ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा। अगर आपने स्पीकिंग की ईओआर फिल कर दी तो sixty to seventy percent chance है कि आपका जो बैंड स्कोर है वो इंक्रीज नहीं होगा। तो स्पीकिंग आपने ईओआर, स्पीकिंग की ईओआर तभी फिल करनी है जब आप बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं। आपको लगता है कि हाँ मेरी जो स्पीकिंग थी वो सेवन बैंड की थी और मुझे आईडीपी ने फाइव पॉइंट फाइव बैंड ही दी है, तब आपको स्पीकिंग की ईओआर की तरफ जाना है। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि मेरी स्पीकिंग में सिक्स बैंड आते थे और आईडीपी ने मुझे फाइव पॉइंट फाइव दिए, तब आप ईओआर की तरफ ना जाना, आप दोबारा से अपना एग्जाम फिल कर देना। तो ये चीज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जिन बच्चों के राइटिंग में बैंड स्कोर कम आ रहे हैं, काफ़ी कुछ देखने को मिल रहा है कि राइटिंग में काफ़ी बच्चों का बैंड स्कोर कम आ रहा है, उनको हम कहना चाहते हैं कि अगर आपको लगता है कि आप कॉन्फिडेंट हैं, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि हाँ मेरी राइटिंग अच्छी थी, तो आप ईओआर फिल कर सकते हैं। अपनी ज़िंदगी को बर्बाद मत करो, एक चांस लो, क्या पता आपका बैंड स्कोर इंक्रीज हो जाए, क्योंकि जो सक्सेस रेट है वो अच्छा चल रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना subscribe. Thank you so much.